हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज के इस लेक्चर में हम लोग करने वाले हैं Practice Set 5.1 का question number 3, 4 और 5, ठीक है। तो चलिए बच्चों इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हम बात करेंगे question number 3 की। तो देखिए इसमें क्या दिया गया है, यहाँ पर लिखा है कि find the point on the x axis which is equidistant from point A and point B. अब ध्यान से समझना कि इस क्वेश्चन का मतलब क्या है, हमसे इसमें क्या पूछा जा रहा है। तो देखो यहाँ पे लिखा है कि find the point on the x axis, मतलब हमें ना जैसे मान लीजिए ये हमारा एक्स एक्सिस है, तो एक्स एक्सिस के ऊपर कोई पॉइंट है तो उस पॉइंट का हमें पता लगाना है, ठीक है। और देखो यहाँ पर ये पॉइंट के रिलेटेड और यहाँ पे क्या इंफॉर्मेशन दी गई है, तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि ये जो हमारा पॉइंट है ना, ये क्या है, ये सेम डिस्टेंस पर है, कहाँ से, तो पॉइंट ए और पॉइंट बी से, बराबर। तो देखिएगा पॉइंट ए और बी के कोऑर्डिनेट्स है ना हमारे पास। तो चलिए हम देखते हैं कि ये दोनों पॉइंट्स कहाँ पर आएँगे। जैसे कि आप सभी लोग जानते हो ये बच्चों हमारा वाई एक्सिस होता है, ये हमारा एक्स एक्सिस होता है, ठीक है। तो अगर मैं पॉइंट ए की बात करूं तो देखो पॉइंट ए के कोऑर्डिनेट्स क्या क्या है, माइनस थ्री कॉमा फोर, यानी कि एक्स कोऑर्डिनेट यहाँ पर माइनस थ्री है, वाई कोऑर्डिनेट क्या है बच्चे, वाई कोऑर्डिनेट हमारा प्लस फोर है, ठीक है ना। यानी एक्स एक्सिस पर हमें माइनस थ्री देखना होगा, वाई एक्सिस पे फोर देखना होगा। तो एक्स एक्सिस पर माइनस थ्री यानी कि ये पॉइंट ऑफ ओरिजिन के इस साइड आएगा, यानी यहाँ पर कहीं पर आ जाएगा, मतलब यहाँ पर कहीं पर माइनस थ्री आएगा। इसी के साथ ही अगर मैं प्लस फोर की बात करूँ वाई एक्सिस पे तो ये यहाँ पर आ जाएगा, यानी कि जो पॉइंट ए है ना बच्चे वो आपका लाई करेगा लगभग लगभग यहाँ पर, ठीक है। वैसे ही अगर मैं पॉइंट बी की बात करूँ तो ये कहाँ पर लाई करेगा, तो देखो इसका एक ए, मतलब ए, ये जो एक्स कोऑर्डिनेट है ना बच्चे वो है प्लस वन और वाई कोऑर्डिनेट क्या है माइनस फोर। तो प्लस वन कहाँ पर आएगा, एक्स एक्सिस पर यहाँ पर आएगा और वाई एक्सिस पर माइनस वन, ये ओरिजिन के नीचे जाएगा, यानी लगभग लगभग यहाँ पर आ जाएगा। जैसे मान लीजिए यहाँ पर हमारा क्या आ जाता है बच्चे, पॉइंट बी आ जाता है, ठीक है। तो जो हमारा पॉइंट मतलब ये वाला जिस जिस पॉइंट की हमसे बात की जा रही है, जो हमारा रिक्वायर्ड पॉइंट है ना वो कौन से एक्सिस पर आने वाला है, तो वो आएगा दोस्तों हमारा एक्स एक्सिस पर, ठीक है। तो एक्स एक्सिस पर वो कहीं पर भी आ सकता है, यहाँ पर भी आ सकता है, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, वो कहीं पर भी आ सकता है, लेकिन आएगा तो एक्स एक्सिस पर ही, ठीक है। हमें मालूम नहीं है, हमें उसी पॉइंट का पता लगाना है, ओके। और यहाँ पर एक हिंट दिया गया है कि जो भी हमारा पॉइंट होगा ना, जैसे हम मान लेते हैं कि जो हमारा पॉइंट है ना बच्चे वो हमारा पॉइंट ये हो जाएगा, ठीक है। तो इस पॉइंट को हम मान लेते हैं पॉइंट एम, ओके। तो अगर मैं इस क्वेश्चन के हिसाब से आप लोगों को बताऊं तो इसमें बताया जा रहा है कि ए से लेकर के एम तक का डिस्टेंस और बी से लेकर के एम तक का डिस्टेंस, दोनों का डिस्टेंस क्या है, इक्वल है, यानी कि सेम है। देखो लिखा है विच इज इक्वल डिस्टेंस, यानी इक्वल डिस्टेंस पर है वो वाला पॉइंट ए से और बी से। जैसे कि इसमें क्या होगा देखिएगा, ये ए एम का डिस्टेंस और ये जो बी एम का डिस्टेंस है ना दोस्तों, दोनों आपस में क्या हो जाएगा, इक्वल ही होगा, क्योंकि हमारे क्वेश्चन में ये बात बोली गई है, ठीक है। तो हमें इस पॉइंट का पता लगाना है कि ये पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स क्या क्या होंगे, ओके दोस्तों।
अब देखो एक बात आपको पता है कि एक्स एक्सिस के ऊपर हम चाहे कोई भी पॉइंट ले ले, वहां पर जो वाई कोऑर्डिनेट है ना दोस्तों हमेशा क्या होता है, जीरो ही होता है, ठीक है। जैसे मान लेते हैं यहाँ पे फाइव है, अब इसके कोऑर्डिनेट बताओ क्या होंगे, तो एक्स कोऑर्डिनेट यहाँ पे फाइव होगा जबकि वाई कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। मान लेते हैं यहाँ पर क्या है दोस्तों, मान लेते हैं यहाँ पे माइनस थ्री है, ठीक है। तो मैंने पूछा इसके कोऑर्डिनेट बताओ, तो एक्स कोऑर्डिनेट इसका माइनस थ्री होगा, वाई कोऑर्डिनेट क्या होगा दोस्तों, जीरो होगा। यानी अगर मैं एक्स एक्सिस के ऊपर कोई भी पॉइंट लेती हूँ तो उसका जो वाई कोऑर्डिनेट है ना हमेशा जीरो रहने वाला है। तो पहला कोऑर्डिनेट तो मिल गया, वाई कोऑर्डिनेट हमने पता लगा लिया क्या होगा उस पॉइंट का, पॉइंट एम का वाई कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। बाकी हमें पता लगाना है दोस्तों एक्स कोऑर्डिनेट का कि एक्स कोऑर्डिनेट यहाँ पे क्या होगा, प्लस वन होगा, टू होगा, थ्री होगा, माइनस वन, माइनस टू, क्या होगा, ये चीज हम लोगों को फाइंड करना है। अब कैसे निकालेंगे, तो बस यहाँ पे हमें डिस्टेंस फॉर्मूला यूज करना है। चलिए मैं आपको बताती हूँ दोस्तों इसका सॉल्यूशन, ठीक है, कैसे होगा सुनेंगे सब लोग ध्यान से। इसको पहले मैं ना मिटाऊं तब आपको बताती हूँ। देखिए अभी यहाँ पे हम लिख देंगे बच्चों सॉल्यूशन, ठीक है। तो जो हमारा रिक्वायर्ड पॉइंट है ना उसके कोऑर्डिनेट्स को हम क्या मानेंगे, मतलब उस पॉइंट को हम एम मान लेते हैं। तो यहाँ पे हम लिखेंगे, पहले वो दोनों पॉइंट्स हम लिख लेते हैं। पॉइंट ए है हमारे पास three comma four and point B जो है ना इसके कोऑर्डिनेट्स क्या क्या है, वन कॉमा माइनस फोर, ठीक है। फिर जो हमारा अगला पॉइंट है ना दोस्तों, मतलब जो पॉइंट हम लोगों को फाइंड करना है, ठीक है, उसको हम मान लेते हैं पॉइंट एम। तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि let the required point be the required point be, इसको हम मान लेते हैं दोस्तों एम, ठीक है। और इसके कोऑर्डिनेट्स को हम क्या मानेंगे, तो देखिएगा इसका एक्स कोऑर्डिनेट तो एक्स रहेगा, मान लेते हैं वो हमारा एक्स रहेगा, ठीक है। बाकी जो वाई कोऑर्डिनेट है वो तो जीरो रहेगा, ये तो हमें पहले से पता है। तो यहाँ पे आप डायरेक्टली जीरो लिख देना और इसके एक्स कोऑर्डिनेट को हमने एक्स मान लिया, ठीक है। तो हमें यहाँ पे एक्स का वैल्यू निकालना पड़ेगा। अब देखो दोस्तों हम कैसे निकालेंगे, अभी हमारे क्वेश्चन में खुद ही बोला गया था, क्या बोला था यहाँ पर कि ए से लेकर के एम तक का डिस्टेंस और बी से लेकर के एम तक का डिस्टेंस, दोनों का डिस्टेंस क्या है दोस्तों, समान है, यानी कि इक्वल है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखते हैं कि ए से लेकर के एम तक का डिस्टेंस, ठीक है, and this is equal to, this is equal to B से लेकर के एम तक का डिस्टेंस, ओके। अभी पीछे मैंने आपको लिख करके बताया भी, ठीक है, प्रॉपरली। तो ए से लेकर के एम तक का डिस्टेंस और बी से लेकर के एम तक का डिस्टेंस दोनों आपस में क्या होने वाले, इक्वल होने वाले, ऐसा क्वेश्चन में दिया गया था, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख देंगे कि it is given in the question, right. चलिए अब हमें क्या करना है दोस्तों, अब हमें यहाँ पे ए से लेकर के एम तक का डिस्टेंस निकालना पड़ेगा इस साइड, और इस साइड हम निकालेंगे बी से लेकर के एम तक का डिस्टेंस, ओके। चलो अब आपका ध्यान होना चाहिए एकदम अच्छे से इसके ऊपर फोकस करना। आपको डिस्टेंस का फॉर्मूला बहुत अच्छे से मालूम है। अगर आपके पास दो पॉइंट्स हैं उनके बीच का डिस्टेंस निकालना है तो क्या करना पड़ेगा, फॉर्मूला कैसे आप यूज करोगे, पहले आप रूट लगाओगे, फिर x two minus x one the whole square plus y two minus y one the whole square, ठीक है। तो यहाँ पर आपको वही काम करना है, अब ध्यान से सुनते जाना। देखिए ये हम ए से लेकर के एम तक का डिस्टेंस निकाल रहे हैं, ओके।
तो क्या करेंगे हम, ए से लेकर के एम तक का डिस्टेंस निकाल रहे हैं ना, तो हमें दो पॉइंट्स के ऊपर फोकस करना है, एक तो पॉइंट ए और दूसरा बच्चों पॉइंट एम, क्योंकि हम ए से एम तक का डिस्टेंस निकाल रहे हैं। देखो यहाँ पर ए से लेकर के एम तक का डिस्टेंस, तो इसके कोऑर्डिनेट्स को हम मान लेते हैं एक्स वन वाई वन, ठीक है। थोड़ा आप इमेजिन करो, ओके, अभी आप छोटे नहीं हो, आपने सब कुछ सीख लिया है, इसलिए मैं आपको एक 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 लिख करके नहीं बता रही हूँ। वो मैंने क्वेश्चन वन में, क्वेश्चन नंबर वन में पूरा अच्छे से एक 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 लिख करके बताया था, ठीक है। तो वहां से आप लोग सीख चुके हो, अब आपको दिमाग में ही कैलकुलेशन करना है। चलो बताओ, इसके कोऑर्डिनेट्स को हम क्या मानेंगे, एक्स वन वाई वन, और इसके कोऑर्डिनेट्स को हम लोग मान लेंगे एक्स टू वाई टू, ठीक है, याद रहेगा। चलो अब देखो यहाँ पर क्या आएगा, सबसे पहले x two minus x one, तो एक्स टू इसमें क्या है दोस्तों, एक्स है, तो यहाँ पे हम डायरेक्टली पुट कर देते हैं एक्स, और फिर यहाँ पे x2 क्या है बच्चे, ये x2 था ना, ये x1 क्या है, माइनस थ्री, तो यहाँ पे हमने लिख दिया माइनस थ्री, और फिर हम यहाँ पे क्या करेंगे बच्चे ना, इसका हम स्क्वायर कर देंगे। तो चलिए हमने इसका स्क्वायर कर दिया, फिर यहाँ पे प्लस का साइन, उसके बाद दूसरे ब्रैकेट में क्या आएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा y two minus y one, y two is given to you zero and y one is देखो माइनस फोर है, तो यहाँ पे लिख देंगे हम इसका स्क्वायर, ठीक है। चलो भाई यहाँ तक समझ में आ गया, अब आगे बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पे आ गया इक्वल का साइन। अभी हमें कहाँ से कहाँ तक का डिस्टेंस निकालना है, तो अब हमें डिस्टेंस निकालना है from point B to M. देखो यहाँ पर बी से लेकर के एम तक का डिस्टेंस निकालना है, तो अब हमें कौन कौन से पॉइंट्स के ऊपर ध्यान देने की जरूरत है, तो यहाँ पे आपको ध्यान देने की जरूरत है बच्चों दो पॉइंट्स के ऊपर, एक तो पॉइंट बी और दूसरा पॉइंट एम, ठीक है। तो इसके कोऑर्डिनेट्स को हम कंसिडर कर लेते हैं एक्स वन वाई वन और यहाँ पे एक्स टू वाई टू, ठीक है। चलिए अब इसको हम सॉल्व करते हैं जरा। तो कौन सा कलर ले ले, चलो हमने ये कलर ले लिया। अब देखिए ध्यान से दोस्तों, यहाँ पर पहले ब्रैकेट में क्या आ जाएगा, तो x two minus x one. X two बोलिए क्या है यहाँ पर, x है, और एक्स वन क्या है बच्चे, आप देख सकते हो वन है, हमने इसका स्क्वायर कर दिया, फिर यहाँ पे प्लस का साइन आ गया। उसके बाद हम क्या करेंगे, तो उसके बाद करेंगे y two minus y one, तो वाई टू यहाँ पर क्या है दोस्तों, जीरो है, minus y one is minus four, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया है बच्चे माइनस फोर, फिर हमने यहाँ पे इसका स्क्वायर कर दिया, ठीक है। अब इसको आगे सॉल्व करते हैं, तो ये देखिए आगे का आपको मैं बता रही हूँ। हम्म, यहाँ पर देखिए ये हमने ब्रैकेट लगा दिया और यहाँ पे क्या होगा, x माइनस माइनस क्या होता है भाई, प्लस होता है, तो यहाँ पे आ जाएगा x plus three the whole square plus यहाँ पे जीरो माइनस फोर करोगे तो क्या आएगा बच्चे, यहाँ पे माइनस फोर ही आएगा, इसका हमने स्क्वायर कर दिया विच इज इक्वल टू. अब इसके आगे का देखना है, इसको हम सॉल्व करते हैं, यहाँ पर क्या आएगा, x minus one the whole square plus zero, देखो यहाँ पे जीरो माइनस माइनस मिल करके क्या हो जाएगा बच्चे, प्लस हो जाएगा, ठीक है। और फिर उसके बाद यहाँ पे देखो, अभी मैं आपको डायरेक्टली बता रही हूँ, सुन लो ध्यान से, यहाँ पे क्या आने वाला है, इधर क्या है जीरो माइनस माइनस प्लस, ठीक है। फिर जब हम यहाँ पे फोर का स्क्वायर करेंगे ना, अच्छे से समझना, ये फोर का, फोर का जब हम स्क्वायर करेंगे तो क्या आएगा, आप देखो जैसे ब्रैकेट के अंदर चाहे माइनस रहे या फिर प्लस रहे, अगर हम उसका स्क्वायर करते हैं तो वो प्लस में ही इसका आंसर आता है। माइनस में रहेगा तो भी प्लस में आंसर आएगा और प्लस में रहेगा तो भी प्लस में आंसर आएगा। तो अब आप ये माइनस प्लस का टेंशन छोड़ो, बस ये फोर का स्क्वायर कर दो और आप समझ जाओगे वो प्लस में उसका आंसर आने वाला है। तो कितना आएगा, करेंगे तो फोर का स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पर सिक्सटीन आ जाएगा। तो इसीलिए मैंने क्या लिख दिया है बच्चों, यहाँ पे सिक्सटीन लिख दिया है, ठीक है। समझ में आया कि नहीं? यहाँ पर भी सिक्सटीन ही आने वाला था, क्योंकि देखो माइनस फोर का जब हम स्क्वायर करेंगे तो सिक्सटीन आएगा ना, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया है ना बच्चों, देखिए यहाँ पे सिक्सटीन मैंने लिख दिया है, ठीक है। तो आप देख सकते हो दोनों साइड हमने लिख दिया, इधर ये मिला इधर ये मिला, ठीक है। अब आगे क्या किया जाए सुनिए, हमें क्या करना पड़ेगा, इसको फर्दर सिंप्लीफाई करने के लिए ये जो आपको स्क्वायर रूट दिख रहा है ना दोस्तों, इसे हमें हटाना पड़ेगा। तो स्क्वायर रूट हटाने के लिए क्या करेंगे हम, स्क्वायर ले लेंगे दोनों साइड्स का। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं taking square on both side, ठीक है, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, आप ऐसे लिखो स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, मतलब दोनों साइड्स का हम लोग क्या करेंगे बच्चे, स्क्वायर करेंगे। तो जब आप स्क्वायर करेंगे ना तो ये जो आपको रूट दिखाई दे रहा है ये यहाँ से गायब हो जाएगा। देखो कुछ ऐसा, यहाँ पे क्या है, रूट के अंदर x plus three the whole square plus sixteen, हम इसका स्क्वायर कर रहे हैं तो यहाँ पे मैंने इसका स्क्वायर कर दिया। फिर यहाँ पर देखिए रूट के अंदर क्या है भाई, x minus one the whole square plus sixteen, हम क्या कर रहे हैं, इसका स्क्वायर कर रहे हैं। तो जब हम इसका स्क्वायर करेंगे ना तो क्या होगा, देखो यहाँ पे स्क्वायर से रूट कट, इधर भी स्क्वायर से रूट कट, ठीक है। तो जो बचता है उसे आप लोग लिख दीजिए। तो क्या बच रहा है यहाँ पे, x plus three the whole square plus sixteen, और यहाँ पे बच रहा है दोस्तों x minus one the whole square plus sixteen. Okay, चलिए तो यहाँ तक बात समझ में आ गई। हाँ जी हाँ समझ में आ गई। अब क्या करें, तो अब हमें ना यहाँ पे फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। तो दोस्तों हम कौन सा फॉर्मूला यूज करेंगे, आइए मैं आपको फॉर्मूला इधर लिख करके बता देती हूँ। तो देखिए बच्चे, हमने ये वाला फॉर्मूला यूज करेंगे, आप लोगों को मालूम होगा। देखो इसमें हम कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे, x plus three the whole square है ना, तो यहाँ पर हम यूज करेंगे दोस्तों a plus b the whole square का फॉर्मूला, और यहाँ पर x minus a minus b the whole square का फॉर्मूला हम यूज करेंगे, ठीक है। तो देखो मैं इधर लिख देती हूँ, फॉर्मूला मैं लिख देती हूँ। सिंस we know that, हमें मालूम है कि a plus b the whole square क्या होता है, सबसे पहले आता है a का square plus two a b plus b का स्क्वायर, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे जो दूसरा फॉर्मूला है a minus b the whole square क्या आता है, a square minus two a b plus b का स्क्वायर, ठीक है। तो ये फॉर्मूला आप लोगों के दिमाग में होना चाहिए हमेशा, अच्छे से याद रखो, ठीक है। चलिए यहाँ तक समझ में आ गया। और देखिए इसमें कुछ कट रहा है तो ना आप उसको काट भी सकते हो। तो बोलो क्या कट रहा है, देखो plus sixteen plus plus sixteen दोनों इक्वल के अपोजिट साइड में है, देख रहे हो। तो क्या होंगे, ये दोनों के दोनों कट जाएंगे। कैसे कटेंगे, ऐसे कैसे काट दिया, तो बच्चे सुनो, अगर मैं ये सिक्सटीन को इधर बुलाऊं तो ये माइनस में होगा, तो प्लस माइनस तो कैंसिल ही होंगे, इससे अच्छा मैंने इन दोनों को पहले ही कैंसिल कर दिया। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर हम अप्लाई करेंगे a plus b the whole square का फॉर्मूला, इसमें हम यूज करेंगे बच्चे a minus b the whole square का फॉर्मूला। तो अब देखो भाई आगे, यहाँ से हमने ये लाइन खींच दी, हाँ जी हाँ खींच दी। अब क्या करें, सुनो आगे का कहानी बता रही हूँ आप लोगों को।
चलिए तो अब ध्यान से देखते रहना, हम इसमें यूज कर रहे हैं a plus b the whole square का फॉर्मूला। तो क्या आएगा, आप समझो ये a है और ये b है, तो सबसे पहले क्या आता है, a का स्क्वायर, यानी कि यहाँ पर आ जाएगा बच्चे x का स्क्वायर, ठीक है, प्लस टू ए बी, तो क्या लिखोगे टू, है ना, यहाँ पे हम लिख देंगे दोस्तों टू, ए इसमें क्या है बोलो x है, b क्या है बच्चे थ्री, तो यहाँ पर आ गया थ्री, ठीक है। फिर क्या आता है b का स्क्वायर, तो b यहाँ पर क्या है बच्चे थ्री है, थ्री का स्क्वायर करोगे तो थ्री थ्री ज़ा नाइन आ गया। फिर इसमें हम यूज करेंगे a minus b the whole square का फॉर्मूला, तो क्या आता है ए स्क्वायर आता है, यानी कि यहाँ पर क्या आ जाएगा बच्चे, यहाँ पर आ जाएगा हमारा x का स्क्वायर, फिर उसके बाद माइनस टू ए बी, तो a यहाँ पे x है, b क्या है दोस्तों, b आप देख सकते हो वन है, है ना, तो यहाँ पे लिख दिया वन। उसके बाद क्या आता है बी का स्क्वायर, यानी यहाँ पर आ जाएगा दोस्तों वन का स्क्वायर, तो वन का स्क्वायर तो वन ही होता है, है ना, इसमें कोई परेशान होने वाली बात नहीं है। फिर क्या होगा देखिए यहाँ पर एक, एक काम हो जाएगा, देखो ये एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर, तो एक्स, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट जाएगा। कैसे कट जाएगा, क्योंकि ये इक्वल के इस साइड है, ये इक्वल के उस साइड है, तो इन दोनों को हमने यहाँ से गायब कर दिया। अब इन दोनों का मल्टीप्लाई करो, टू थ्री ज़ा सिक्स, यहाँ पे सिक्स एक्स प्लस नाइन आ जाएगा which is equal to two one ज़ा टू, मतलब यहाँ पे minus two x plus one आएगा। अब क्या करें बता रही हूँ, देखिए क्या करेंगे हम, नाइन को मैंने कहा तुम उधर जाओ और ये टू एक्स तुम इधर आ जाओ, तो माइनस टू एक्स इधर आएगा तो प्लस टू एक्स हो जाएगा, नाइन उधर जाएगा तो भाई माइनस नाइन हो जाएगा क्योंकि ये इधर प्लस में है। छः दो करोगे तो यहाँ पे आठ आ जाएगा और वन माइनस नाइन करोगे तो माइनस एट आएगा। मैंने कहा एट तुम उधर जाओ तो माइनस एट और ये एट उधर गया तो डिवाइड में, जब आप कैंसिलेशन करोगे तो ये एक बार में कटेगा, माइनस यहाँ पर आ जाएगा, यानी कि x का वैल्यू हमें क्या मिलता है दोस्तों, तो x का वैल्यू मिलता है हमें माइनस वन। ओके चलिए, तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमने ये x का वैल्यू निकाल लिया और यही हमें फाइंड करना था क्योंकि हमने वो जो हमारा रिक्वायर्ड पॉइंट था उसके कोऑर्डिनेट को हमने क्या माना था, x और जीरो, ठीक है। तो y coordinate तो जीरो है, उसका चिंता छोड़ दो, वो तो जीरो हमें मिल चुका है। बाकी हमें x का वैल्यू निकालना था जो हमने निकाल लिया विच इज माइनस वन, यानी कि जो आपका पॉइंट है ना बच्चे वो कहाँ पर लाई करेगा, तो देखो पॉइंट एम के कोऑर्डिनेट्स हमें मिले हैं माइनस वन कॉमा जीरो, क्योंकि एक्स कोऑर्डिनेट इसका माइनस वन है, यानी आपका जो पॉइंट है ना बच्चे वो कहाँ पे लाई करेगा, देखो यहीं पे लाई करेगा, ये यहीं पर आएगा ना माइनस वन, तो ये यहाँ पे लाई करेगा, यानी यहाँ से लेकर के यहाँ तक का डिस्टेंस और यहाँ से लेकर के यहाँ तक का डिस्टेंस, दोनों का डिस्टेंस सेम होगा, ठीक है। समझ में आया आप सभी लोगों को? तो अब आंसर कैसे लिखेंगे, बस यहाँ पे आप लिख देना इसका आंसर फाइनली कि hence the required point is, required point is m and the coordinates are minus one comma zero, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ये क्वेश्चन भी होता है समाप्त। कौन सा क्वेश्चन था, थर्ड क्वेश्चन था ना, जो हमने बहुत ही आसानी से सॉल्व कर लिया है। और अब हम इसको करते हैं छोटा ताकि आप इसको अच्छे से देख पाएं। ये देख लीजिए, ठीक।
चलिए तो ये हो गया। अब हम चलते हैं आगे और सॉल्व करते हैं हमारा अगला सवाल, यानी कि क्वेश्चन नंबर फोर। तो अब इसमें हमें क्या करना है, verify that points P, Q and R are vertices of a right angle triangle. Yes everyone, तो अब हमारे पास तीन पॉइंट्स हैं, ठीक है। तो अब हमें ये वेरीफाई करना है कि ये जो तीनों पॉइंट्स है ना, ये राइट एंगल ट्रायंगल के वर्टाइसेस हैं या फिर नहीं है। तो देखो राइट एंगल ट्रायंगल कैसा होता है आप सभी को मालूम है बच्चों। राइट एंगल ट्रायंगल जो है ना हमारा ऐसे होता है, हम सभी को पता है, ठीक है। तो देखो राइट एंगल ट्रायंगल में आप लोगों को मैंने एक बात बताई थी कि एक एंगल होता है हमारा 90 डिग्री का, ओके। मतलब अगर ट्रायंगल के अंदर एक एंगल है 90 डिग्री का तो फिर हम कहेंगे कि वो राइट एंगल ट्रायंगल है, बराबर। लेकिन अभी समझो ये तो हमारा पाइथागोरस थ्योरम कहता है, लेकिन अगर मैं इसके कन्वर्स की बात करूं, पाइथागोरस थ्योरम का कन्वर्स, ठीक है, तो वो हमको क्या कहता है, जैसे सपोज कीजिए कि हमारे पास एक ट्रायंगल है, अब हमें मालूम नहीं उसके एंगल का मेजरमेंट हमें पता नहीं है, लेकिन हमने एक बात नोटिस करी कि इसका जो ग्रेटेस्ट लेंथ है ना, यानी जो इसका लार्जर लेंथ है, उसका स्क्वायर जो बचे हुए दोनों साइड्स है ना उनके स्क्वायर के सम के इक्वल है। जैसे इसी में आप मान लीजिए इसका नाम हमने ले लिया है बच्चे ए बी सी, कुछ भी नाम ले सकते हो, मैंने यहाँ पे ए बी सी ले लिया, मैंने नहीं मतलब मुझे नहीं मालूम ये राइट एंगल ट्रायंगल है कि नहीं, लेकिन मुझे एक बात मालूम है। क्या बात पता है कि यहाँ पर मैंने ये नोटिस किया कि ये जो ए सी है ना बच्चे, ए सी का लेंथ है फाइव सेंटीमीटर, ओके, और ये बीसी का लेंथ है फोर, फोर नहीं, ये थ्री सेंटीमीटर, और ये जो हमारा ए बी है ना बच्चे, इसका लेंथ है चार सेंटीमीटर। मैंने ये बात नोटिस करी, ठीक है। तो अब इसके बेसिस पे मुझे डिसाइड करना है कि ये राइट एंगल ट्रायंगल है या फिर नहीं है। तो मैं क्या करूंगी, देखो सिंपल सी बात है, यहाँ पे मैं यूज करूंगी कन्वर्स ऑफ पाइथागोरस थ्योरम। तो पाइथागोरस थ्योरम का कन्वर्स क्या कहता है कि अगर किसी ट्रायंगल में ग्रेटर साइड का स्क्वायर बचे हुए दोनों रिमेनिंग साइड्स के स्क्वायर के सम के इक्वल आ जाए तो फिर आप कह दो कि दिया गया ट्रायंगल हमारा राइट एंगल ट्रायंगल है। तो इसमें हम चेक करेंगे, देखो इसमें सबसे बड़ा वाला साइड कौन सा है बच्चे, बोलो बोलो, सबसे बड़ा वाला साइड इज ए सी। तो हम क्या करेंगे, पहले ए सी का स्क्वायर करेंगे, A C is five, so five का स्क्वायर करोगे तो आपको मिल जाएगा ट्वेंटी फाइव, ओके। फिर जो रिमेनिंग टू साइड्स है उनके स्क्वायर का सम करेंगे, so remaining two sides are A B का स्क्वायर एंड प्लस बी सी का square. So A B is given to you four, तो हम यहाँ पे फोर का स्क्वायर कर देंगे and then B C is given to you three, ठीक है, थ्री का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर is sixteen and three का स्क्वायर इज नाइन। अब इसको ऐड कर दीजिए तो बोलिए कितना आएगा बच्चों, ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। तो यहाँ पे आपने क्या नोटिस किया कि ग्रेटर साइड का स्क्वायर बचे हुए दोनों साइड्स के स्क्वायर के सम के इक्वल है, ठीक है। This is also twenty five and this one is also twenty five. इसका मतलब क्या हुआ कि दोनों इक्वल है। It means the given triangle is a right angle triangle. By which theorem, तो by converse, by converse of Pythagoras theorem, ठीक है। ये हमारा पाइथागोरस थ्योरम का बच्चे क्या होता है, कन्वर्स होता है भाई, कन्वर्स, ठीक है, याद रखिएगा। यानी ये प्रूफ हो गया कि ये हमारा राइट एंगल ट्रायंगल है, यानी लार्जेस्ट साइड के अपोजिट में जो एंगल है ना वो हमारा हो जाएगा नब्बे डिग्री का एंगल, ठीक है। बात समझ में आई आप सभी लोगों को। तो यहाँ पर हम उसी, इसी चीज का यूज करके इसको प्रूफ करने वाले हैं, मतलब वेरीफाई करने वाले हैं। तो देखो जैसे हमारे पास तीन पॉइंट्स है बच्चे पी क्यू आर, तो मान लेते हैं नाम हम थोड़ा अलग रख देते हैं, पी क्यू आर। ये तीनों को हमें प्रूव करना है कि ये हमारा राइट एंगल ट्रायंगल के वर्टाइसेस हैं या फिर नहीं है। तो ये राइट एंगल ट्रायंगल के वर्टाइसेस कब होंगे? जब हम ऐसा प्रूफ कर दे। क्या प्रूफ कर दे? जैसे हम क्या करेंगे, देखो पहले ही ना पी से लेकर के क्यू तक का डिस्टेंस निकालेंगे, ठीक है, मतलब पी क्यू निकालेंगे, फिर उसके बाद हम क्यू आर निकालेंगे, लो भैया ये भी निकाल लिया, फिर बचता क्या है पी आर, ठीक है। तो हम तीनों का लेंथ निकालेंगे, ठीक है। और अगर हमने यहाँ पे नोटिस किया, इनका स्क्वायर करके हमने ये चीज नोटिस करी कि ग्रेटर साइड का जो लेंथ है उसका स्क्वायर बचे हुए रिमेनिंग दोनों साइड्स के स्क्वायर के सम के इक्वल है, तो फिर हम कहेंगे कि the given points are vertices of a right angle triangle. और अगर ऐसा नहीं हुआ तो नहीं कहेंगे, वेरी सिंपल, ठीक है। तो चलो बच्चों अब हम इसका सॉल्यूशन जो है ना वो हम स्टार्ट करते हैं, और देखो मैं आपको बताती हूँ कैसे लिखना है। ओके चलो ये सब अभी मिटा देती हूँ, राइट। ओके आइए यहाँ पर जरा हम इसको समझते हैं। हमारे पास जो भी पॉइंट्स है ना उनको हम लिख लेते हैं। तो we have point P, coordinates of point P are two comma two, and second point is Q, coordinates are two comma two, and the last point is two comma मतलब आर, इसके कोऑर्डिनेट्स है टू कॉमा सेवन। ओके तो हमें यहाँ पे यूज करना होगा डिस्टेंस फॉर्मूला। तो यहाँ पर हम यूज कर लेंगे बच्चों डिस्टेंस फॉर्मूला, ठीक है, बाय डिस्टेंस फॉर्मूला। अब डायरेक्टली मैं वैल्यूज पुट करने वाली हूँ तो कंफ्यूज मत होना, ठीक है। आपको पता है कैसे क्या होता है, सारी चीजें आपको मालूम है बहुत अच्छे से, ठीक। चलो तो हम यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल डिस्टेंस निकाल लेते हैं from point P to Q, ठीक है। पी से लेकर के क्यू तक का हम डिस्टेंस निकालेंगे। तो अब आपको ध्यान देना है बस दो पॉइंट्स के ऊपर, वो पॉइंट हमारे कौन कौन से हैं बच्चे, तो वो पॉइंट्स हैं हमारे पी और क्यू, ठीक है। देखो पी के कोऑर्डिनेट्स को हम मान लेंगे एक्स वन वाई वन और क्यू के कोऑर्डिनेट्स को हम मानेंगे दोस्तों एक्स टू वाई टू, ठीक है। चलिए अब देखिए यहाँ पर हम लिखते हैं, यहाँ पे लगा दिया मैंने root x two minus x one, तो एक्स टू बोलो बच्चों क्या है, टू है, फिर माइनस एक्स वन क्या है, माइनस टू, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया दोस्तों माइनस टू, फिर मैंने इसका स्क्वायर कर दिया, क्या कर दिया, हाँ हाँ बिल्कुल स्क्वायर कर दिया। फिर उसके बाद क्या आएगा, उसके बाद y two minus y one, y two is two and y one is also two, okay, तो इसका हमने स्क्वायर कर दिया। फिर हम क्या करेंगे, इसको सिंप्लीफाई करेंगे। आ जाइए देखते हैं कि कितना आता है। देखिए यहाँ पे टू और माइनस माइनस क्या होता है, प्लस, है ना, तो यहाँ पर आ जाएगा बच्चे plus two, two plus two the whole square, यहाँ पर आएगा प्लस, फिर टू माइनस टू करेंगे तो जीरो, यहाँ पर आ जाएगा बच्चे जीरो का स्क्वायर, ठीक है। आगे देखो टू प्लस टू करोगे तो यहाँ पर आ जाएगा फोर का स्क्वायर और जीरो का स्क्वायर तो जीरो ही होता है। फोर का स्क्वायर कर दो, बोलो कितना आएगा, रूट के अंदर सिक्सटीन आ जाएगा, है ना। सिक्सटीन में जीरो को प्लस करेंगे तो वही सिक्सटीन ही आने वाला है। अब इसको रूट के बाहर निकाल दीजिए, बोलिए कितना आएगा बच्चे, ये आ जाएगा हमारा फोर, यानी कि हमें ना बी से पी से लेकर के क्यू तक का डिस्टेंस कितना मिला है, फोर यूनिट का डिस्टेंस मिला है, याद रखिएगा। अब हम निकालेंगे यहाँ पर distance from point Q to R, ठीक है, क्यू से लेकर के आर तक का डिस्टेंस निकालेंगे। तो अब आपको फोकस करना है कौन से दो पॉइंट्स के ऊपर, तो पॉइंट क्यू और आर के ऊपर। देखो Q और आर के ऊपर आपका ध्यान होना चाहिए। तो देखिए बच्चे क्या होगा, यहाँ पर इसके कोऑर्डिनेट्स को हम मान लेंगे x1 y1 और इसके कोऑर्डिनेट्स को हम मान लेंगे दोस्तों x2 कहाँ गया, x2 y2, ठीक है। तो देखो क्या होगा, पहले आएगा x2 minus x1, x2 is two, x two is two and y, एक minute, x one is also two, तो यहाँ पे स्क्वायर आ गया प्लस, फिर क्या आएगा y two minus y one, y two is seven and y one is two, तो मैंने इसका स्क्वायर कर दिया। फिर यहाँ पर देखो टू माइनस टू करोगे तो जीरो, यहाँ पे जीरो का स्क्वायर आएगा प्लस सेवन माइनस टू करेंगे तो सेवन माइनस टू करेंगे तो कितना आएगा, सेवन माइनस टू पाँच आ जाएगा, राइट, ओके। यहाँ पे आ जाएगा हमारा फाइव का स्क्वायर, ठीक है। तो जीरो का स्क्वायर जीरो, फाइव का स्क्वायर किया तो twenty five, square root of twenty five is क्या होता है, फाइव होता है। तो यहाँ पर मैंने लिख दिया है बच्चे फाइव, तो इसका भी डिस्टेंस हमें मिल गया from point Q to R हमें मिल चुका है। अब हम बात करेंगे हमारे अगले आ, किसकी, मतलब P से लेकर के R तक का हम डिस्टेंस निकालेंगे। तो distance from P to R which is equal to, अब ध्यान दीजिएगा ये दोनों पॉइंट्स के ऊपर, कौन कौन से पॉइंट्स के ऊपर, P और R के ऊपर, ठीक है भाई। चलिए तो P के कोऑर्डिनेट्स को हम मान लेंगे x1 y1, इसके कोऑर्डिनेट्स को हम मान लेंगे x2 y2, ठीक है। तो बोलिए फर्स्ट ब्रैकेट में क्या आ जाएगा बच्चे, फर्स्ट ब्रैकेट में आएगा x2 यानी कि two minus x one is minus two, so यहाँ पे मैंने लिख दिया माइनस टू ब्रैकेट क्लोज, यहाँ पे स्क्वायर लगा दिया, देन प्लस उसके बाद y two minus y one, y two is seven and y one is what two, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने टू लिख दिया द होल स्क्वायर, बराबर, ओके। फिर क्या करें, फिर क्या करें, बता रहे हैं आप लोगों को क्या करना है। देखिए यहाँ पर क्या आएगा, और टू और फिर यहाँ पे माइनस माइनस क्या होता है, प्लस होता है, तो यहाँ पे स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है, इधर स्क्वायर आ गया। इसके आगे देखिएगा सेवन माइनस टू करने पे हमें फाइव मिलता है, यहाँ पे आ जाएगा फाइव का स्क्वायर, तो इधर मिलता है हम लोगों को फोर का स्क्वायर और यहाँ पर आता है बच्चे फाइव का स्क्वायर, ठीक है। तो ये स्क्वायर है, फोर का स्क्वायर करोगे तो कितना आएगा भाई, ये आ जाएगा सिक्सटीन, पाँच का स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा पच्चीस। अब इन दोनों को हम प्लस करके देख लेते हैं कि कितना आता है। तो देखिए छः पाँच कितना होता है, ग्यारह का एक आ गया, दो एक तीन एक चार, यानी यहाँ पर रूट के अंदर हमें क्या मिलता है दोस्तों, तो यहाँ पर हमें रूट के अंदर मिलता है बच्चों फोर्टी वन, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या किया, पी से लेकर के क्यू तक का डिस्टेंस निकाला, फिर ये क्यू से लेकर के आर तक का और पी आर का भी डिस्टेंस हमने निकाल लिया है। अब हमें क्या करना होगा, जो हमारा सबसे बड़ा वाला साइड है ना दोस्तों, उसका हम स्क्वायर करेंगे, फिर जो रिमेनिंग टू साइड्स है ना उनके स्क्वायर का सम करेंगे और तब जाके हम ये आइडेंटिफाई कर पाएंगे कि ये हमारा ये राइट एंगल ट्रायंगल के वर्टाइसेस है या फिर नहीं है। तो चलो देखो कैसे होगा, आपको मैं बताती हूँ। यहाँ पर देखिएगा हमने इसमें से सबसे बड़ा वाला साइड लेंगे, तो सबसे बड़ा वाला साइड कौन सा है, अच्छे से देखो, रूट के अंदर देखो, ये रूट के अंदर 16 था, ये रूट के अंदर 25 और ये है रूट के अंदर 41। तो which one is greater, this one is greater, यानी कि यहाँ पे हम क्या करेंगे ना बच्चे, यहाँ पे हम इसका स्क्वायर करेंगे। ये देखो मैं इधर लिखती हूँ, Now P R का स्क्वायर, तो बच्चे पी आर कितना है, रूट के अंदर 41, इसका हमें स्क्वायर कर देना है। तो बोलो क्या होगा, यहाँ पर ये स्क्वायर से रूट कट जाएगा तो यहाँ पर हमें मिल जाएगा 41, ठीक है। इसको आप याद रखना, इक्वेशन नंबर वन लिख देना। फिर हम क्या करेंगे, जो बचे हुए दोनों साइड्स हैं उनके स्क्वायर का सम करेंगे। तो कौन कौन से साइड्स बचे हुए हैं, पी क्यू, इसका हम स्क्वायर कर देंगे, second one is Q R, ठीक है बच्चे, इसका हम स्क्वायर कर देंगे। तो पी क्यू कितना है भाई, तो पी क्यू हमें मिला हुआ है, आप देख सकते हो फोर, तो हम यहाँ पे कर देंगे बच्चे फोर का स्क्वायर प्लस क्यू आर कितना है भाई, फाइव है, इसका हम स्क्वायर कर देंगे। अब बताओ फोर का स्क्वायर कितना आता है दोस्तों, सिक्सटीन आता है, फाइव का स्क्वायर हमें मिलता है ट्वेंटी फाइव, ठीक है ना। तो छः पाँच कितना होता है भाई, ग्यारह होता है, एक आ गया, चार दो छः एक सात है, नहीं नहीं दो एक तीन एक चार, यही आएगा, छः पाँच ग्यारह, ठीक है, सोलह पच्चीस, हाँ देख लो, और छः पाँच ग्यारह एक आया, दो एक तीन एक तीन एक चार, इसको हम लिख देंगे बच्चे इक्वेशन नंबर टू, ठीक है। तो अब इक्वेशन नंबर वन और टू को अच्छे से ऑब्जर्व करो और बताओ क्या ये बात सही है कि बड़े वाले साइड्स का, बड़े वाले साइड का स्क्वायर जो रिमेनिंग टू साइड्स है उनके स्क्वायर के सम के इक्वल आया है, आया है ना। तो इसीलिए देखो यहाँ पे हम लिखेंगे कि पी आर, यहाँ पे हमने एक बात नोटिस करी कि पी आर का square is equal to P Q square plus Q R का स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख देंगे therefore by converse of Pythagoras theorem, converse of Pythagoras theorem, इसको जरा मैं ऊपर करती हूँ, देखिए by converse of Pythagoras theorem. तो इससे हम क्या कह सकते हैं, इससे हम एक बात कह सकते हैं कि given points are vertices of a right angle triangle. ऐसे ही पूछा था ना कि ये, हम्म, चलो वैसे लिखेंगे कि देयरफॉर, रुको एक मिनट, हाँ, hence the given points are vertices of a right angle triangle, ठीक है, vertices of a right angle triangle. तो ये हो गया आप सभी का आंसर, आप देख सकते हो। यहाँ पर हमने कौन से क्वेश्चन को कंप्लीट कर लिया, तो हमने ये वाले क्वेश्चन को कंप्लीट कर लिया, यानी कि फोर्थ वाले क्वेश्चन को आप सभी लोग देख सकते हो, ठीक है। तो देखो बस ये इतना सा ही था, अच्छे से बस आपको इसे समझना था, फिर आप इसका आंसर बहुत इजीली निकाल सकते हो। देख रहे हो सारे के सारे क्वेश्चंस घूम रहे हैं डिस्टेंस फॉर्मूला के ही आसपास, मतलब डिस्टेंस फॉर्मूला यहाँ से आप सोच सकते हो कि कितना इंपॉर्टेंट है। चलो हम आगे चलते हैं और बात करते हैं हमारे अगले सवाल यानी कि फिफ्थ क्वेश्चन की। अब इसमें क्या कह रहे हैं ये लोग, ये कह रहे हैं कि show that point P Q R and S are vertices of a parallelogram, ठीक है। अब ये आपके पास चार पॉइंट्स दिए गए हैं पी क्यू आर एस, आपको बताना है कि क्या ये वर्टाइसेस, मतलब शो करना है, शो करना है यानी वो पहले से प्रूव है, बस आप ये शो कर दो कि ये चारों पॉइंट जो है ना वो पैरेललोग्राम के वर्टाइसेस हैं।
तो पैरेललोग्राम क्या होता है बच्चे? देखिए पैरेललोग्राम जो है ना हमारा कुछ ऐसा होता है और इसमें हम क्या देखते हैं, इसकी एक प्रॉपर्टी होती है। वैसे तो इसकी बहुत सारी प्रॉपर्टीज होती है, लेकिन अब यहाँ पर हमारे पास क्योंकि हम डिस्टेंस का फॉर्मूला यूज कर रहे हैं और डिस्टेंस का फॉर्मूला जब हम यूज करेंगे तो हमें इसके साइड्स मिलेंगे ना, तो साइड्स वाला ही कोई प्रॉपर्टी यहाँ पे लगाना चाहिए, एंगल वाला तो प्रॉपर्टी लगेगा नहीं। ओके, तो इसका मतलब इसमें क्या होता है, जैसे अगर किसी भी क्वाड्रिलेटरल में अपोजिट साइड्स, समझिएगा अपोजिट साइड्स क्या होते हैं बच्चे, कॉन्ग्रुएंट, कॉन्ग्रुएंट हो तो फिर हम क्या कहेंगे कि given quadrilateral is a parallelogram, ठीक है। जैसे अभी मान लेते हैं इसका मैं नाम लिख देती हूँ पी क्यू आर एस, ठीक है, पी क्यू आर एस। तो अगर हमें ऐसा मिल गया कि पी क्यू का लेंथ कॉन्ग्रुएंट है बच्चे एस आर के एंड पी एस जो है this is equal to Q R, तो फिर हम क्या कहेंगे कि ये जो गिवन फिगर है ना ये हमारा आ, क्या होगा, ये हमारा पैरेललोग्राम होगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम अगेन वही चीज करने वाले हैं, यहाँ पे हम एक एक करके डिस्टेंस निकालेंगे फ्रॉम पॉइंट पी टू, एक मिनट, पी टू क्यू, फिर ये क्यू से लेकर के आर तक का निकालेंगे, फिर ये आर से एस तक का निकालेंगे और ये आर से अब एस से पी तक का निकालेंगे और फिर उसके बाद हम देखेंगे कि ये कॉन्ग्रुएंट है कि नहीं। अगर अपोजिट साइड्स इसमें कॉन्ग्रुएंट मिल गए तब तो हम बोल देंगे ये पैरेललोग्राम है, ठीक है, और मिलेंगे ही क्योंकि यहाँ पे बोला गया है शो that, show that मतलब जानते हो ऑलरेडी वो प्रूफ रहता है, बस आपको उसे शो करना रहता है, ठीक है, यानी आपको थोड़ा सॉल्यूशन करके दिखाना रहता है, ठीक है दोस्तों। समझ में आ गया आप सभी लोगों को क्या क्या करेंगे, डिस्टेंस निकालेंगे P Q Q R R S P S, ठीक है। चलिए फिर इसका सॉल्यूशन हम स्टार्ट करते हैं और मैं आपको बताती हूँ कि ये कैसे सॉल्व होगा। आ जाइए, इसको हम यहाँ से करते हैं गायब और, और फिर यहाँ से इसका सॉल्यूशन हम स्टार्ट करते हैं। तो वी हैव फोर पॉइंट्स, कौन कौन से भाई बोलना जरा। तो हमारे पास, पास है पॉइंट पी जिसके कोऑर्डिनेट्स हैं two comma minus two and the second point is Q, coordinates are seven comma three, third point is R, coordinate है इसके eleven comma minus one, eleven comma minus one, ठीक है। And the last point is S, इसके कोऑर्डिनेट्स हैं हमारे पास सिक्स कॉमा माइनस सिक्स, ठीक है दोस्तों। अब हम क्या करेंगे, डिस्टेंस फॉर्मूला यूज करेंगे और एक एक करके हम डिस्टेंस निकालेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल पी से क्यू, फिर क्यू से आर, आर से एस और ये पी से एस, ठीक है, समझ में आ गया। तो आ जाइए देखते हैं, यहाँ पर हम लिख देंगे दोस्तों by distance formula. Distance formula आप सभी लोगों को बहुत अच्छे से मालूम है, मैं जानती हूँ। देखिए हम यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल डिस्टेंस निकाले फ्रॉम पी टू क्यू, ठीक है। तो अब आपको ध्यान देना है दो पॉइंट्स के ऊपर, कौन कौन से वो पॉइंट्स रहेंगे हमारे, तो वो पॉइंट रहेंगे बच्चे पी और दूसरा होगा हमारा क्यू, ठीक है। तो यहाँ पे हम लगा देंगे इस प्रकार से रूट का साइन और देखिए इसके कोऑर्डिनेट्स को हम मान लेते हैं एक्स वन वाई वन और इसके कोऑर्डिनेट्स को हम मान लेते हैं बच्चों एक्स टू वाई टू, ठीक है। ऐसे करके आपको कंसिडर कर लेना है। तो देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल क्या आता है x two minus x one, तो x two is seven and the x one is two, तो यहाँ पे लिख देंगे seven minus two the whole square plus. फिर उसके बाद देखिएगा y two, y two is three And y one is what minus two तो यहाँ पर मैंने लिख दिया भैया minus two the whole square आगे आगे देखो अब क्या होता है, देखिए। सेवन माइनस टू करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा बच्चे फाइव, यहाँ पे आ जाएगा फाइव का स्क्वायर। फिर ये देखो, ध्यान से समझना, माइनस माइनस मिलकर के क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो थ्री प्लस टू करोगे तो कितना आएगा, फाइव आएगा। तो यहाँ पर मैं डायरेक्टली लिख देती हूँ बच्चों फाइव, यहाँ पे फाइव का स्क्वायर, ठीक है। फिर देखो ध्यान से, पच्चीस पाँच का स्क्वायर करने पे हमें ट्वेंटी फाइव मिलेगा और फिर ये पाँच का स्क्वायर करेंगे तो हमें मिल जाएगा दोस्तों ट्वेंटी फाइव और दोनों को प्लस करेंगे तो आपको मिल जाएगा बच्चे फिफ्टी। क्या मिलेगा? फिफ्टी मिलेगा। ठीक है, मिल गया। अब बताओ इसमें से कुछ बाहर आ सकता है? तो हाँ जी हाँ हाँ सक, आ सकता है। क्या आ सकता है मैं बताऊं आप लोगों को? हाँ, यहाँ पर ये आ सकता है। देखो जैसे ये पच्चीस है ना, तो पचास है ना, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं पच्चीस इंटू टू, ठीक है। और पच्चीस का स्क्वायर रूट बोलना जरा कितना होता है, फाइव होता है, हम सभी को मालूम है। तो यहाँ पर आ जाएगा बच्चे फाइव और रूट के अंदर टू, ठीक है। समझ में आया कि नहीं? ये मैंने कैसे किया? देखो मैं कुछ भी अपने मन से नहीं लिख रही हूँ, मैंने सारी चीजें पहले से बताई हुई हैं आप लोगों को। जैसे ये पचास है, अब पचास के आप प्राइम फैक्टर्स निकालोगे तो आपको इस प्रकार से फैक्टर्स मिलेंगे। तो पाँच का पांच बार मल्टीप्लाई करोगे पच्चीस आएगा, इंटू टू आएगा, ठीक है। फिर क्या करोगे, देखो मैं बता ही देती हूँ। यहाँ मैंने पचास ले लिया, पाँच से इसको काटो दस बार में, ठीक है। फिर आप इसको पाँच से काटो दो बार, एक मिनट, पाँच से काटना है तो दो बार में जाएगा। फिर ये टू वन ज़ा टू, तो पाँच पाँच इसकी जोड़ी बनी ना, तो वो बाहर निकल गया और ये टू तो बेचारा रूट के अंदर ही रहेगा क्योंकि इसको जोड़ा नहीं मिला है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। हमने यहाँ पे किसका डिस्टेंस निकाल लिया, P से Q तक का। अब हम निकालेंगे बच्चों Q से लेकर के R तक का डिस्टेंस। यहाँ पे मैं लिख देती हूँ क्यू आर, ठीक है। तो अब आपको कौन से पॉइंट्स के ऊपर फोकस करना है, तो Q और R को देखना है, बाकी और कोई पॉइंट मत देखना। देखो Q देखना है आपको और ये R देखना है। Q के जो कोऑर्डिनेट्स है उनको आप मान लेना एक्स वन वाई वन, और R के कोऑर्डिनेट्स को, R था ना, इसके कोऑर्डिनेट्स को मान लेना एक्स टू वाई टू, ठीक है। तो देखिए बच्चों क्या आएगा, यहाँ पर मैंने ये रूट का साइन लगा दिया। अब मैं लिखूंगी यहाँ पे x two minus x one, तो x two is eleven, x one is seven, तो यहाँ पे मैंने इसका स्क्वायर कर दिया प्लस, फिर उसके बाद y two minus y one, y two is minus one और वाई वन इज थ्री, फिर हमने इसका स्क्वायर कर दिया। आगे देखो क्या आएगा, इलेवन माइनस सेवन करेंगे तो कितना आएगा, ग्यारह में से सात गया तो चार आएगा ना, बिल्कुल चार आएगा, ठीक है। तो यहाँ मैं लिख दूंगी चार का square plus minus one minus three, दोनों मिलकर के दोनों माइनस में तो जुड़ जाएंगे, यानी कि माइनस फोर आएगा। तो यहाँ पर आ जाएगा बच्चों माइनस फोर और फिर मैंने इसका स्क्वायर कर दिया, ठीक है। आगे देखो, जब ये चार का स्क्वायर करोगे तो सोलह आएगा, यहाँ पे चार का स्क्वायर करोगे तो ये भी सोलह आएगा। तो सोलह सोलह कितना होता है भाई, बत्तीस होता है, सोलह सोलह बत्तीस होता है। इसको जरा आप बाहर निकालो तो बत्तीस को कैसे लिख सकते हैं, प्राइम फैक्टर्स निकालोगे तो आपको समझ में आएगा। बत्तीस को हम ऐसे लिख सकते हैं सोलह इंटू टू ठीक है, अब सोलह को बाहर निकालो तो स्क्वायर रूट ऑफ सिक्सटीन क्या होता है, फोर होता है ना, इसीलिए मैंने इसीलिए मैंने फोर लिख दिया। फिर रूट के अंदर आएगा बच्चे टू, ठीक है। तो आप देख सकते हो हमें यहाँ पर distance from Q to R भी मिल गया which is four root two units, ठीक है। अब हम बात करेंगे किसकी, अब हम यहाँ पर डिस्टेंस निकालेंगे from point R to S. तो आ जाइए आर से लेकर के एस तक का हम डिस्टेंस यहाँ पे निकाल लेते हैं बच्चे, आर से लेकर के एस तक का डिस्टेंस। तो अब आपको दो पॉइंट्स के ऊपर फोकस करना है, कौन कौन से, आर और एस। देखो आर के कोऑर्डिनेट्स को आप मान लीजिए एक्स वन वाई वन और एस के कोऑर्डिनेट्स को आप मान लीजिए बच्चों एक्स टू वाई टू, ठीक है। चलिए अब आगे का देखते जाओ, क्या आएगा, x two minus x one. तो एक्स टू यहाँ पर क्या है बच्चों, सिक्स है ना, तो हम यहाँ पर लिख देंगे six and x one is eleven, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया इलेवन द होल स्क्वायर. फिर क्या आएगा, फिर यहाँ पर आएगा y two minus y one, y two is minus six minus y one is minus one, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया माइनस वन, फिर यहाँ पर इसका हमने स्क्वायर कर दिया। उसके बाद देखिए यहाँ पर क्या आएगा, छः में से ग्यारह गया तो कितना आएगा, पाँच आएगा, हम सभी को पता है, और ये आ जाएगा माइनस में, y minus because greater number का साइन है यहाँ पे माइनस, ठीक है। अब देखो बच्चों यहाँ पर क्या होगा, थोड़ा ध्यान देने की जरूरत है। देखो यहाँ पे माइनस सिक्स और माइनस माइनस क्या होता है बच्चे, प्लस होता है ना, तो यहाँ पर आपको मिलेगा प्लस वन, क्या मिलेगा, प्लस वन, और इसका आपको स्क्वायर कर देना है। और आगे का सुनो, माइनस फाइव का स्क्वायर करेंगे तो प्लस ट्वेंटी फाइव आएगा, हम सभी को मालूम है। यहाँ पे मैंने लिख दिया बच्चों प्लस ट्वेंटी फाइव, और यहाँ पर क्या होगा, डायरेक्टली मैं बता रही हूँ सुनो, माइनस सिक्स प्लस वन करोगे तो कितना आएगा, माइनस फाइव आएगा, है ना। देखो छह में से एक गया तो पांच आएगा, और ग्रेटर नंबर का साइन माइनस में, इसलिए माइनस में आएगा माइनस फाइव, और माइनस फाइव का स्क्वायर कर दोगे तो यहाँ पर आएगा माइनस फाइव, और इसका जब आप स्क्वायर करोगे तो बोलो कितना आएगा, ट्वेंटी फाइव आएगा ना, तो इसीलिए मैं यहाँ पे डायरेक्टली लिख देती हूँ बच्चों ट्वेंटी फाइव। ये लीजिए मैंने यहाँ पे ट्वेंटी फाइव लिख दिया, ठीक है। आगे देखो पच्चीस पच्चीस कितना होता है भाई, पचास होता है, पच्चीस पच्चीस पचास, और पचास को हम कैसे लिख सकते हैं, इसको लिखने का ये तरीका हो सकता है, जैसे यहाँ पे लिखा था पच्चीस इंटू टू, पच्चीस को मैंने कहा तुम बाहर आ जाओ, ये पांच बन गया और ये रूट के अंदर टू है, यानी कि हमें ना यहाँ पर डिस्टेंस फ्रॉम, अ, क्या था, Q to R to S, ये हमें कितना मिलता है, तो ये हम लोगों को मिलता है फाइव रूट टू यूनिट्स, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर देखो हमने P से लेकर के Q तक का डिस्टेंस निकाला, क्यू आर निकाल लिया और R से लेकर के S तक का डिस्टेंस निकाल लिया। अब बचते हैं हमारे दो और पॉइंट्स, देखो P और S, अब इनके बीच का डिस्टेंस हम लोगों को फाइंड करना पड़ेगा। अगर आपको ऐसे समझ नहीं आता, जरा एक ना क्वाड्रिलेटरल बना के देखो, देखो P Q R S, हमने P से लेकर के Q तक का डिस्टेंस निकाला है, यस, क्यू आर निकाल लिया, जी हाँ, हमने एस आर निकाल लिया, देखो एस आर निकाला है कि नहीं, आर एस निकाला है ना, देखो बचा क्या है बच्चे, पी एस बचा हुआ है, यानी P से लेकर के एस तक का डिस्टेंस हमें निकालना पड़ेगा। तो अब हम यहाँ पे लिखेंगे पी एस, ठीक है। तो आपको ध्यान देना है कौन से दो पॉइंट्स के ऊपर, तो देखो भाई आपको ध्यान देना है ये वाले पॉइंट के ऊपर और ये वाले पॉइंट के ऊपर। इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट को मान लेना एक्स वन वाई वन और इसको मान लेना एक्स टू वाई टू, ठीक है। चलिए यहाँ पे हमने रूट लगा दिया, क्या आएगा ब्रैकेट के अंदर, तो x, x two minus x one, x two is six and x one is two, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया बच्चे टू, फिर मैंने इसका स्क्वायर कर दिया प्लस का साइन। उसके बाद क्या आएगा देखो y two minus y one, y two is minus six and minus y one is minus two, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया है बच्चे minus two the whole square. फिर आगे का देखो क्या आएगा, देखिए सिक्स माइनस टू करने पे बच्चों हमें यहाँ पे फोर मिलेगा, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया है प्लस फोर का स्क्वायर। फिर यहाँ पर क्या आएगा माइनस सिक्स, और ये माइनस माइनस क्या होता है भाई, प्लस होता है, यानी कि दोस्तों यहाँ पर मिल जाएगा हम लोगों को plus two the whole square, बराबर। ओके जी, आगे बढ़ते हैं। फोर का स्क्वायर करने पे हमें मिल जाएगा दोस्तों सिक्सटीन, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया है सिक्सटीन प्लस, ये देखो माइनस एक्स प्लस टू करेंगे तो आंसर कितना आएगा, तो छः में से दो गया तो चार, यानी कि यहाँ पर माइनस फोर आएगा और माइनस फोर का स्क्वायर कर दोगे तो सिक्सटीन आ जाएगा, प्लस सिक्सटीन। समझ आ रहा है कि नहीं? देखो छः में से दो गया तो चार, और ये माइनस में आएगा क्योंकि ग्रेटर नंबर का साइन इज माइनस, और ये माइनस फोर का स्क्वायर करेंगे तो प्लस सिक्सटीन आ जाएगा, इसीलिए मैंने यहाँ पर क्या लिखा है दोस्तों सिक्सटीन लिखा है। और सोलह सोलह क्या होता है बच्चे, बत्तीस होता है, यहाँ पे हमने लिख दिया दोस्तों बत्तीस, ठीक है, क्या लिखा बत्तीस। अब बत्तीस को हम ऐसे लिख सकते हैं सोलह इंटू टू करके। अब स्क्वायर रूट ऑफ सिक्सटीन आप सभी को मालूम है क्या होता है भाई, चार होता है, तो यहाँ पर हम लिख देंगे चार और रूट के अंदर आ जाएगा टू, तो इसीलिए हमें यहाँ पर कितना मिलता है बच्चों फोर रूट टू यूनिट्स, ठीक है। तो हमने यहाँ पे क्या किया, हर एक साइड का लेंथ यहाँ पर फाइंड कर लिया है। अब आप इसको अच्छे से ना ऑब्जर्व करके बताओ, P Q five root two, R S is also five root two, फिर यहाँ पे देखो Q R four root two, और ये जो पी एस है ना, पी एस कितना है फोर रूट टू, ठीक है। तो देखो यहाँ पर अभी आपको ऐसे समझ नहीं आएगा, मैं ना फिगर बना के बताती हूँ। देखो फिगर बनाते हैं देन आप समझ पाओगे। देखो मैंने यहाँ पे ये फिगर बना दिया, ये हमारा मान लेते हैं कि क्वाड्रिलेटरल है, ठीक है। इसके नाम मैं लिख देती हूँ बच्चों पी क्यू आर और ये एस, ठीक है। तो देखो पी क्यू हमें कितना मिला है, पी क्यू इज देखो फाइव रूट टू। इसको ना मैं थोड़ा इधर किनारे बनाती हूँ ताकि मैं आपको बता पाऊँ, रुको इसको पहले मैं मिटाती हूँ, ठीक है। हम्म, हाँ गया ये, चलो यहाँ पर मैं अच्छे से फिगर बना ही देती हूँ। चाहो तो फिगर बनाना, एग्जाम में वैसे कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको फिगर बना करके ही करना है, बिल्कुल नहीं, लेकिन फिर भी बना सकते हो अपने मतलब समझने के लिए। देखो ये हो गया बच्चे पी, ये हो गया हमारा क्यू, ये हो गया आर और ये हो गया एस, ठीक है। अभी कई लोगों को लग रहा होगा ऐसे भी तो नाम लिख सकते हैं, पी क्यू आर एस चलेगा, वैसे लिखो ऐसे लिखो, बात एक ही है, ठीक है। तो यहाँ पर देखना पी क्यू का लेंथ कितना है, पी क्यू आप देख सकते हो दोस्तों ये है फाइव रूट टू यूनिट्स, लो भैया हमने ये लिख दिया। फिर ये जो क्यू आर है ये हमें मिलता है दोस्तों फोर रूट टू यूनिट्स, ठीक है। फिर, अ, आर एस कितना मिलता है, आर एस देखो ये फाइव रूट टू और ये पी एस हमें कितना मिलता है बच्चों, फोर रूट टू यूनिट्स, ठीक है। तो इसमें आपने क्या ऑब्जर्व किया बताइए। इसमें हमने ये ऑब्जर्व किया कि यहाँ पर जो अपोजिट साइड्स है ना, इनका लेंथ क्या है बच्चे, इक्वल है। देखो पी क्यू का opposite side is S R, this is also five root two and this is also five root two, ठीक है। तो ये बोथ आर इक्वल, मतलब दोनों क्या है, समान तो है, इक्वल है ना। देखो यहाँ पे मैं इक्वल का साइन लगा देती हूँ, राइट। और ये देखो ये four root two and Q R is also four root two, यानी कि ये दोनों आपस में कॉन्ग्रुएंट हैं। तो यहाँ से हमें एक बात समझ में आ गई कि ये है हमारा क्या है, ये हमारा, अम, पैरेललोग्राम है, मतलब ये जो गिवन पॉइंट्स है ना, ये इसके वर्टाइसेस हो सकते हैं। तो देखो पहले आपको एक स्टेटमेंट लिखना पड़ेगा। यहाँ पे हम लिखते हैं कि वी नो दैट, हमें मालूम है, हमने ये क्लास नाइन्थ में ना ऑलरेडी पढ़ा है। क्या पढ़ा है वो स्टेटमेंट याद कीजिए, टेस्ट फॉर पैरेललोग्राम। हमने कौन सा, अ, क्या पढ़ा था कि in a quadrilateral if pairs of opposite, if pairs of opposite sides are congruent then it is a parallelogram, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखते हैं वी नो दैट, हमें मालूम है, क्या मालूम है कि, अ, इन अ क्वाड्रिलेटरल, क्वाड्रिलेटरल, ठीक है, in a quadrilateral if pairs of, pairs of opposite sides are congruent then it is a parallelogram, ठीक है। ये स्टेटमेंट हमने देखा था हमारे क्लास नाइन्थ में, हमारा जो चैप्टर था ना क्वाड्रिलेटरल वाला, उसमें पैरेललोग्राम, ठीक है, यस। तो ये हो गया बच्चों हमारा स्टेटमेंट, राइट। तो अब देखना ध्यान से, हमने यहाँ पर क्या ऑब्जर्व किया, यहाँ पे हमने ये चीज ऑब्जर्व करी इसमें कि यहाँ पर देखो, यहाँ पे हम लिखते हैं कि इन क्वाड्रिलेटरल, क्वाड्रिलेटरल हमारा क्या हो जाएगा बच्चे, पी क्यू आर एस हो जाएगा, बराबर। तो इसमें हमने क्या ऑब्जर्व किया कि पी क्यू का लेंथ जो है वो आर एस के कॉन्ग्रुएंट है, बराबर। ध्यान से समझना, यहाँ पे हमने ये चीज नोटिस करी कि पी क्यू जो है ना, this is congruent to R S, okay, why, because P Q का लेंथ है five root two and R S का भी लेंथ कितना है बच्चे, फाइव रूट टू, देख रहे हो आप सभी लोग, ठीक है। एंड हमने एक और बात यहाँ पे नोटिस करी, क्या नोटिस किया हमने यहाँ पे, ये नोटिस करा कि क्यू आर जो है वो पी एस के, देखो क्यू आर जो है ना, this is congruent to P S, so Q R is congruent to P S, बराबर। तो इसीलिए यहाँ पर ये चीज प्रूव हो गया कि ये जो हमारा पी क्यू आर एस है ना बच्चों, ये हमारा पैरेललोग्राम हो जाएगा, ठीक है बच्चे, यस। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं कि therefore quadrilateral P Q R S is a parallelogram, okay. तो ये हमारा पैरेललोग्राम, ये चीज तो प्रूव हो गई, ठीक है। हमें क्या बताना था कि ये पैरेललोग्राम के वर्टाइसेस हैं, तो हो गए ना वर्टाइसेस, जब ये पैरेललोग्राम है तो पी क्यू आर एस इसके वर्टाइसेस तो होंगे ही। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं कि hence the given points points are vertices of a parallelogram, ठीक है, पैरेललोग्राम। समझ में आया कि नहीं आप सभी लोगों को? समझ गए ना अच्छे से? चलिए इसको देखिए, मैं आपको पूरा ना अच्छे से दिखा देती। देखो क्वेश्चन नंबर फाइव का सॉल्यूशन ये रहा, ठीक है। रुको, हम्म, थोड़ा सा इसको बड़ा करना पड़ेगा। अभी मुझे ना यहाँ पे एक और चीज आपको लिख के बताना है। क्या लिखना है सुनो, इसको हम मान लेंगे ऐसे इक्वेशन नंबर वन करके लिख दो। ये इक्वेशन नंबर वन है बच्चे, ये है टू, ये है थ्री और ये है हमारा फोर, ठीक है। तो ये हमने कहाँ से लिखा, from equation two, one two three four, है ना। तो from one two three and four, ठीक है। तो इससे हमने ये बात बताई है, आप लोग देख सकते हो। तो देख लो फिफ्थ क्वेश्चन यहाँ पे होता है हमारा समाप्त, ओके। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि हम यहाँ पे तीन ही क्वेश्चंस को सॉल्व करने वाले हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री, फोर और फाइव को, जो कि हमने यहाँ पे कंप्लीट भी कर लिया, ठीक है। अभी हमारे बचते हैं कौन कौन से क्वेश्चन, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स, सेवन और एट, यानी कि तीन और क्वेश्चंस बचे हुए हैं। तो उन तीनों क्वेश्चंस को हम लोग सॉल्व करेंगे हमारे अगले लेक्चर यानी कि लेक्चर नंबर फाइव में, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। और सुनो, अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो कहाँ पर मिलेगा, Telegram चैनल में मिल जाएगा। और जो ये हमारा एप्लीकेशन है ना, आप इसमें जाकर के देखना, जो फ्री वाला फोल्डर है ना दोस्तों, वहां पर आपको ये पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक है। मतलब, अ, पूरा नोट्स वगैरह सब कुछ वहां पे अवेलेबल होता है, तो आप जरूर इसको डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। और बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye everyone.